Welcome back everyone. तो इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं वुमेन्स बिग बैश लीग का जो आज मैच खेला जाएगा होबार्ट वर्सेस सिडनी थंडर्स के बीच। टूर्नामेंट का ये सत्रहवां मैच है जो काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा, लेकिन काफ़ी कंफ्यूज वाला मैच है ये, और उसका सबसे बड़ा रीज़न होगा आपका विकेट कीपर, क्योंकि देखिए विकेट कीपिंग में लीजी ली और ताहिला विल्सन दो ऑप्शंस हैं। अब लीजी ली बहुत अच्छी प्लेयर है लेकिन परफॉर्मेंस अभी तक आया ही नहीं है। ताहिला विल्सन जो प्लेयर काफ़ी अच्छी है और ओपनिंग की वजह से इनको पूरा मौका मिल रहा है और विकेट कीपिंग कर रही है, मतलब पूरा दोनों के पास मौका पूरा है, लेकिन लेना तो एक ही है क्योंकि और भी तो प्लेयर है ना। बैटिंग में भी तीन प्लेयर लेने ही हमें, ऑलराउंडर में चार प्लेयर ऑलरेडी बेस्ट है और फिर बॉलिंग में भी तीन। तो सबसे पहला गेम आने वाला है आपके विकेट कीपर पे कि किसके साथ आप जा रहे हो, जहां पे अगर आपका सही कॉल हुआ, क्योंकि दो दो विकेट कीपर लेना ये आपके लिए जचेगा नहीं, क्योंकि ऑलरेडी बेस्ट ऑप्शन अवेलेबल है। चाहो तो दो दो भी ले लो, उसमें तो मैं मना करूंगा नहीं, लेकिन ऑप्शंस में आपके पास इतने सारे हैं ना कि आप एक भी विकेट कीपर नहीं लेना चाहोगे। होबार्ट की टीम जो अभी तक तीन मैच खेली है, दो हारी एक जीती है, लेकिन टीम बड़ी अच्छी है। और सिडनी थंडर्स जो दो खेली और दोनों के दोनों जीती है। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग मैच होगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट मैच भी है। ध्यान से वीडियो को देखना। पहले हम मैच की इन्फॉर्मेशन देखेंगे कि क्या-क्या, अ, मतलब न्यूज़ आई है, कोई प्लेयर बाहर तो नहीं हुआ है, अपडेट जो भी है सारी चीज़ें, स्कोर कार्ड वगैरह सब पहले तो वीडियो में ये चीज़ें देखेंगे। उसके बाद हम देखेंगे हमारी टीम कि इस मैच के लिए स्मॉल लीग की हमारी क्या टीम रहने वाली है, और फिर बाकी ट्रम्प कार्ड वगैरह सब कुछ इसके अंदर आ ही जाएंगे। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। देखिए उससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, जो लोग ऐसे हैं जो वीडियो को देख रहे हैं लेकिन टेलीग्राम पे नहीं है, तो आप लोगों का सबसे इंपॉर्टेंट काम है टेलीग्राम ज्वाइन करना। अब आपके मन में क्वेश्चन होगा कि ज्वाइन क्यों करें। सो मेरे भाई देखिए, मैच की फाइनल जो टीम होगी ना वो टॉस के बेस पे आने वाली है, और वो कहाँ आएगी, वो टेलीग्राम पे आएगी। तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में भी दिया है और लिंक मैंने कमेंट बॉक्स में भी दिया है, जहां से आपका मन करे वहां से ज्वाइन कर सकते हो, लेकिन ज्वाइन आपको करना ही है। उसका रीज़न आपको समझ में आ ही गया होगा कि फाइनल टीम यहीं आएगी। अगर मैं बात करता हूँ इस मैच के बारे में, तो देखिए मैच ये होगा टूर्नामेंट का सत्रहवां और सिडनी थंडर्स का तीसरा और होबार्ट हरिकेन्स का चौथा मैच होगा। ठीक है, लाइव फैनकोड पे आएगा और अरोरा स्टेडियम जहां पे ऑलरेडी मैचेस हो चुके हैं, आ, जिसके अंदर देखिए पर्थ स्कॉचर्स का आखिरी मैच था, होबार्ट ये की जो टीम है ना इसी से मैच था जिसमें पर्थ स्कॉचर्स ने इनको हरा दिया था। उसके अलावा यहाँ पे एक बैलेंस विकेट की आप उम्मीद लगा सकते हो। हालांकि जनरली यहाँ पे, आ, जो टीम ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होती है ना वही जीतती है, क्योंकि अगर आप देखोगे पर्थ की टीम होबार्ट से तो काफ़ी अच्छी टीम है भाई, तो इन्होंने काफ़ी अच्छा स्कोर किया और ओनली अट्ठासी रन पे अलाउड कर दिया। और इतना और ध्यान रखना कि, आ, क्योंकि ये दोनों टीमें अगर आप देखोगे ना तो दोनों अच्छी इक्वल लेवल की टीम है। सिडनी की टीम हालांकि थोड़ी सी स्ट्रॉन्ग ज़्यादा ज़रूर है और यही रीज़न है कि वो दोनों मैचेस को जीती भी है। तो मैं सजेस्ट करूंगा आप क्या करना कि सिक्स फाइव का कॉम्बो बनाना, जिसमें छः प्लेयर सिडनी थंडर्स की और पांच प्लेयर होबार्ट की। और उसका रीज़न क्या होगा पता है, क्योंकि होबार्ट के पांच प्लेयर तो आपको लेने ही है जो मस्ट नीडेड है।
वो प्लेयर अभी बताता हूँ मैं आपको, ठीक है। और आखिरी जो मैच हुआ था ना, ये वाला मैच पर्थ और होबार्ट का, इसमें टोटल जो विकेट गए थे वो तेरह गए थे, जिसमें स्पिनर्स ने छः विकेट लिए और पेसर्स ने सात विकेट लिए। तो ये एक बैलेंस विकेट है जहाँ पेसर्स के लिए भी हेल्पफुल है विकेट और स्पिनर्स के लिए भी हेल्पफुल है। बारिश के चांसेस है, इस बात का ध्यान रखना, क्योंकि आपको पता है यार बारिश गेम बिगाड़ देती है और बारिश के कारण आप मोस्ट ऑफ the time ये मान लो कि आपका पूरा लॉजिक ही ख़राब हो जाता है। वैसे बारिश के चांसेस हर मैच में ही है, आप देखते होंगे ना, तो बारिश वेन्यू पे हर हर वेन्यू पे देखोगे ना तो फ्यू क्लाइड्स फ्यू क्लाइड्स लिखे हुए आएंगे, क्योंकि बादल अभी है वहाँ पे, बारिश आ रही आ भी रही है, नहीं भी आ रही है। अभी एक मैच हुआ भी था इसका, जो केटी मेक वाली टीम है, शायद मेलबोर्न स्टार्स की टीम है वो, नहीं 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 एडिलेड स्ट्राइकर्स की टीम, उसमें भी ऐसा ही हुआ था कि मैच की जो डेडलाइन थी उससे एक घंटे बाद मैच स्टार्ट हुआ था, और फिर उसमें क्या हुआ था, वो आठ ओवर का मैच हुआ। तो अगर ऐसा ही कुछ होता है ना कि भाई मैच की डेडलाइन इंक्रीज हो रही है, तो ये मान लेना कि इन्वेस्टमेंट कम कर देना, क्योंकि देखिए बारिश के कारण मैच छोटा होगा और पूरा लॉजिक खराब हो जाएगा, ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखना। बारिश के चांसेस है बस, लेकिन वही बात है ना, कल भी बारिश के चांस थे लेकिन बारिश हुई नहीं थी और पूरा मैच हुआ था। और वही परसों भी बारिश के चांस थे लेकिन उसमें डेडलाइन चेंज हुई और डेडलाइन मतलब आगे हुई और आठ ओवर का मैच हुआ। तो वो अगर डेडलाइन एक्स्ट्रा जाती है ना, अगर बढ़ती है, तो इसका मतलब है इन्वेस्टमेंट कम करना, ठीक है। देखिए इस टीम की अगर मैं बात करता हूँ ना, टीम बड़ी अच्छी है और उसका सबसे बड़ा रीज़न है इनका बॉलिंग और बैटिंग, मतलब ये टॉप ऑर्डर ही मान लो। इनके ये पांच प्लेयर जो है ना, चार ले लो ताहिला को तो चलो फिर भी हटा सकते हो, अट्टापट्टू, फोबे लिचफील्ड, हैदर नाइट और मरीजाना केप, ये बहुत तगड़े हैं। एक भी अभी इस पहले मैच में तो अट्टापट्टू ने जिताया था, आपको पता ही होगा, बैटिंग से भी इसको सेकंड मैच में भी इसी ने जिताया, फर्स्ट नहीं सेकंड भी इसी ने जिताया और फर्स्ट भी इसी ने जिताया था। फोबे लिचफील्ड जो काफ़ी अच्छी फॉर्म में, अभी ऑस्ट्रेलिया के अंदर अगर कोई सबसे अच्छी फॉर्म में है ना बैटिंग में, वो यही है, बहुत ही तगड़ी, एक ये और एक ग्रास हैरिस, और ये ग्रास हैरिस से भी तगड़ी फॉर्म में। उसके बाद हैदर नाइट है, मरीजाना केप है, अनिका लियोयार्ड है, Olivia Potter, C Murray, Hannah Darlington, Samantha Bates और इबोनी हॉस्किन। इनके पास देखिए प्लेयर के अंदर है ना केवल ये छः प्लेयर है, जिसमें पांच तो आप मरीजाना केप तक ले लो, छठी सेम बेट्स और सातवीं हन्ना डार्लिंगटन टीम की पहली बॉलिंग पे, क्योंकि जब भी टीम पहले बॉलिंग करेगी तो वो डेथ में आएगी और डेथ में आने वाली बॉलर को ड्रॉप करना बहुत आपके लिए नुकसानदेह हो सकता है। तो ये एक्सपेक्टेड लाइनअप है बैटिंग ऑर्डर के अकॉर्डिंग, इसमें दो लेफ्टी और बाकी सब राइटी है, ठीक है। यहाँ हम बात करते हैं बेंच की, सेमी जॉनसन, ससिका हॉर्ली और पेरिस बॉडलर है। पावर प्ले में समानता बेट्स, मरीजाना केप और चमारी एट्टापट्टू आने वाली है। डेथ में आएंगी मरीजाना केप, हन्ना डार्लिंगटन और हैदर नाइट के साथ, ठीक है। हन्ना डार्लिंगटन इंपॉर्टेंट है टीम की पहली बॉलिंग पे। उसके अलावा प्लेयर स्टेट्स की हम बात करते हैं, इस वेन्यू पे किस प्लेयर का कैसा रिकॉर्ड है और रिसेंट फॉर्म वगैरह की। ये जो रिसेंट फॉर्म है ना, ये वुमेन्स बीबीएल जो स्टार्ट हुआ था उससे पहले की है। आपको ध्यान देना है इस वेन्यू पे किस प्लेयर का कैसा रिकॉर्ड है। ताहिला विल्सन है, एक मैच में 50 प्लस का स्कोर है और क्योंकि विकेट कीपिंग भी कर रही है इसलिए इंपॉर्टेंट बन जाती है। अट्टापट्टू की बात आती है, फॉर्म अच्छी है, लास्ट के दोनों मैचेस में मैन ऑफ द मैच भी आई है और इस वेन्यू पे एक मैच खेला जिसमें 12 रन का स्कोर है। फोबे लिचफील्ड की बात आती है, इस वेन्यू पे काफ़ी बेहतरीन इनका परफॉर्मेंस है और प्लस में इनको ड्रॉप करना भी नहीं है आपको, क्योंकि इनको ड्रॉप करने का मतलब है आप अपने आप को बोल रहे हो कि भाई मैं तो हारना चाहता हूँ और वो मुझे लगता नहीं है कि आप चाहोगे, ठीक है। हैदर नाइट की बात आती है, जो जो रिकॉर्ड भी बहुत शानदार रखती है और प्लस पॉइंट बॉलिंग भी कर रही है, तो आप ड्रॉप करना, मतलब ड्रॉप तो आप मुझे नहीं लगता आप करोगे, इनमें से किसी को भी नहीं करना है। हाँ बस ये ताहिला विल्सन पे जरूर गेम आने वाला है, लीजी लियो वर्सेस ताहिला विल्सन, बाकी केप तक तो ड्रॉप आप वैसे भी नहीं करोगे। अनिका लेयार्ड ग्रैंड लीग वगैरह खेल रहे हो तो ट्राई करना क्योंकि हिटिंग का काम करेंगी, और सेम ओलिविया पोर्टर, ये इतनी कुछ खास प्लेयर है नहीं। हरना डार्लिंगटन इंपॉर्टेंट होगी टीम की पहली बॉलिंग पे, क्योंकि ये जब भी टीम की पहली बॉलिंग आती है डेथ में आएगी और डेथ में आने के बाद विकेट लेस बहुत कम जाती है ये। उसके बाद समन्था बैट्स है, समन्था बैट्स का रिकॉर्ड ठीक ठाक इस वेन्यू पे। इबोनी हॉस्किन का पहला मैच होगा इस वेन्यू पे, बाकी एक मैच में इन्होंने एक विकेट निकाला है और ये बेंच के प्लेयर है। Semi Johnson must needed player है, बट लास्ट मैच में खेली नहीं थी, अब इस मैच में देखते हैं खेल देगी कि नहीं खेलेगी। खेलती है तो फिर इनका बॉलिंग अटैक में थोड़ा दिक्कत होगा, क्योंकि ये खेलेगी तो ये भी चार ओवर करेगी और फिर बॉलिंग में मतलब किसी ना किसी के ओवर कटेंगे, या तो हैदर नाइट के या अटापट्टू के, मतलब फिर ओवर्स में कटने के चांसेस बढ़ जाएंगे। तो मैं तो चाहता तो यही हूँ कि ये ना खेले, क्योंकि अगर नहीं खेलेगी तो बॉलिंग अटैक फिक्स होगा कि ये इतने ओवर बॉलिंग करेगी। अब हम देखते हैं स्कोर कार्ड। देखिए आखिरी मैच के अंदर हाईएस्ट स्कोरर थी अट्टापट्टू और बॉलिंग अटैक की बात आती है, हरना डार्लिंगटन ने एक विकेट लिया, इबोनी ने एक विकेट लिया और मरी वहीं पे मरिजन ने केप ने एक विकेट लिया। डार्लिंगटन एक ऐसी प्लेयर है जो डेथ में आके विकेट लेस काफ़ी कम केसेस में जाती है। समन्था बेट्स भी विकेट टेकर है, लेकिन फर्स्ट इनिंग में कम और सेकंड इनिंग में ज़्यादा विकेट लेती है ये। उसके बाद यहाँ हम बात करते हैं सेकंड टीम की, जो रहने वाली है आपकी ब्रिज होबार्ट हरिकेन्स की, ठीक है। तो लिजी ली, एलिसा विलानी दोनों ओपन करेंगी, B Smith one down, Heather Graham second down, फिर Johnston, Naomi Stalenberg, Hayley Silver Holmes, जो अभी आपको मैं बोल रहा था ना आठ ओवर वाला मैच, वह इन्हीं का था और एडिलेड से था। फिर Molly Strano, Shabnim Ismail, Amy Smith और मैसी गिब्सन, ये एक्सपेक्टेड लाइनअप और ये बैटिंग ऑर्डर के अकॉर्डिंग। अब देखिए प्लेयर कौन कौन अच्छी है, लीजी ली, विलानी, स्मिथ, ग्राहम, ये चार तो मस्ट नीडेड है, लेकिन Lizzie Lee out of form, B Smith out of form और Heather Graham out of form, और आखिरी मैच में हारा था हैदर ग्राहम के कारण। भाई एक बात बताओ, डेथ में कोई बॉलर आए और वो भी दो ओवर, आठ ओवर का मैच हो, आठ ओवर के मैच में छठा ओवर और आठवां ओवर ये लेके आई, आप कम से कम एक ओवर की विकेट की उम्मीद तो लगाओगे ना, लेकिन नहीं, इसको एक सिंगल विकेट नहीं मिला था।
और इसी की वजह से हारा था मैं पर्सनली, क्योंकि लोग वीसी करके आए थे कैटी मैक को जिसने परफॉर्मेंस दिखाया था, और मैं तो ये अच्छा समझ रहा था कि चलो दो ओवर मिलेंगे डेथ में तो विकेट लेगी, लेकिन नहीं, और बैटिंग आने पे बैटिंग से भी फ्लॉप। तो ये बहुत गंदी फॉर्म में है हैदर ग्राम भी, स्मिथ तो और भी बेकार फॉर्म में, और लीजी ली भी, और यही रीज़न है कि टीम हार रही है। वरना हैदर ग्राम एक गेम चेंजर प्लेयर है, बट फॉर्म नहीं है तो भाई कितनी भी अच्छी प्लेयर हो उनका परफॉर्मेंस नहीं आ पाता है। फिर Johnston, Naomi Stalenberg, Hayley Strano, Strano भी बड़ी अच्छी प्लेयर है, विकेट टेकर है। शबनम इस्माइल भी विकेट टेकर है। एमी स्मिथ और मैसी गिब्सन में किसी एक के ओवर कटने वाले हैं। तो ये एक्सपेक्टेड लाइन है बैटिंग ऑर्डर के अकॉर्डिंग। बेंच में ये चार प्लेयर है, बाकी शबनम इस्माइल, हैदर ग्राम और एमी स्मिथ। आखिरी मैच में एमी स्मिथ ने पावर प्ले में बॉलिंग की थी तो मे भी कर लें। बाकी पावर प्ले में शबनम इस्माइल और हैदर ग्राम तो आएंगी, और डेथ में भी ये दोनों आने वाली है। अब हम देखते हैं प्लेयरों की वेन्यू पे रिकॉर्ड की। लीजी ली का एक मैच है जिसमें ये फ्लॉप हो गई थी। उसके बाद एलिसा विलानी है, एलिसा विलानी का रिकॉर्ड वेन्यू पे भी काफ़ी अच्छा है और ये प्लेयर भी काफ़ी अच्छे है, और इनकी अगर आप परफॉर्मेंस देखोगे इस बीबीएल के दोनों मैचेस में वो भी अच्छी है। बी स्मिथ है जो फॉर्म काफ़ी बेकार है लेकिन प्लेयर अच्छी है, और क्योंकि बॉलिंग बैकअप भी देगी तो मैं सजेस्ट करूंगा ग्रैंड लीग वगैरह खेल रहे हो तो क्या आप ज़रूर ट्राई करें, और स्मॉल लीग में आप तब लो जब आप रिस्क ले सकते हो, क्योंकि प्लेयर अच्छी है। देखिए एक बंदी ऐसी हो जो बॉलिंग भी दे रही हो, वन डाउन बैटिंग कर रही हो, तो यार उसको ड्रॉप नहीं किया जाता है। बस वही बात है कि फॉर्म के कारण हम लेते जाएंगे, ये फ्लॉप होती जाएगी, ओपोनेंट को पता नहीं होता इस चीज़ का कि ये कैसी प्लेयर है, वो सिलेक्शन बेस पे टीम बना लेगा और हम हार जाएंगे। तो वो वाला सीन अभी मेरे साथ हो रहा है वुमेंस बीबीएल में। तो अभी लास्ट के तीन से चार मैच तो इतने गंदे जा रहे हैं ना कि यकीन नहीं होता है कि मैं खुद ही टीम बना रहा हूँ, सच बता रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद हैदर ग्राम है, हैदर ग्राम अच्छी प्लेयर है और डेथ ओवर्स के कारण ये एक वीसी की एक बेहतरीन ऑप्शन बन जाती है। बट वीसी के लिए तो मैं मना करूंगा क्योंकि अब तो कोई मतलब भी नहीं है, अट्टापट्टू अच्छी फॉर्म में और मरीजना केप है, हैदर नाइट है, उनको बनाओगे तो ज़्यादा बेहतर होगा क्योंकि थंडर्स की टीम है भी इनसे स्ट्रॉन्ग। सो गाइस देखिए जॉन्स्टन, स्टेलनबर्ग और मोली स्ट्रानो, स्ट्रानो का रिकॉर्ड देखिए आप कितना अच्छा है, ठीक है। बैटिंग आने पे बैटिंग, और बैटिंग इनकी मोस्टली आनी चाहिए क्योंकि इनकी बॉलिंग अच्छी है और इनका टॉप ऑर्डर वैसे ही फ्लॉप हो रहा है। उसके बाद यहाँ से स्टेलनबर्ग है, स्टेलनबर्ग उतनी कुछ खास रहनी नहीं चाहिए इस मैच में, स्पेशली ग्रैंड लीग में ट्राई करोगे मैं मना नहीं करूंगा, लेकिन इस मैच में स्मॉल लीग में इसलिए खास नहीं रहेगी क्योंकि बैटिंग सेक्शन में ऑलरेडी तीन प्लेयर हमारे पास है जो बेस्ट है। और जॉन्स्टन है, ये ट्राई कर सकते हो ग्रैंड लीग वगैरह में, स्मॉल लीग में भी ले सकते हो इवन इनको तो। हेली सिल्वर हॉल में से फ्लॉप रही है अभी तक, और एमी स्मिथ भी उतनी कुछ खास परफॉर्मेंस इनका आया नहीं है। Shabnim Ismail, Maisy Gibson, Shabnim Ismail important है, मैसी गिब्सन इंपॉर्टेंट होगी जब टीम की पहले बैटिंग आएगी क्योंकि ये सेकंड इनिंग में स्पिन बॉलिंग अटैक में विकेट निकाल लेती है। अब हम बेंच के प्लेयरों को देखते हैं तो ये बेंच के प्लेयर है जिसमें निकोला केरी है जो मैं भी खेल भी ले ना भी खेले फिक्स नहीं है। आ, स्कोर कार्ड की बात आती है, आठ ओवर वाला मैच था ये, जिसमें देखिए हैदर ग्राम ने दो ओवर बॉलिंग की और वो भी छठा ओवर और आठवां ओवर, और एक भी विकेट नहीं मिला। आप उम्मीद लगाओगे ऐसी चीज़ें होगी? नहीं, बिल्कुल, मुझे तो बिल्कुल नहीं थी, बट भाई देखा हमने उस। और इस मैच में देखोगे तो केवल दो रन पे आउट हो गई।
तो भाई वही चीज़ है ना। और बी स्मिथ, तो बी स्मिथ का देखिए एक ओवर किया, अच्छी बॉलिंग थी ये, लेकिन विकेटलेस, और फिर बैटिंग पे आई एक रन पे आउट। लीजी ली ने 21 रन का स्कोर किया जो काफ़ी अच्छा था, लेकिन इन्होंने भी विकेट फेंक दिया था। उसके बाद हम बात करते हैं सेकंड मैच की। तो ये वाला मैच, ये जो टीम थी ये भी शायद ये हारी थी, ठीक है। इस मैच में देखोगे स्ट्रानो ने एक विकेट लिया, मैसी गिब्सन ने एक विकेट लिया और हाईएस्ट स्कोरर थी नियोमी स्टेलनबर्ग। उसके बाद थी होली सिल्वर होलमेस, और वहीं पे एलिसा एलिसा विलानी तो दोनों मैच में परफॉर्मेंस दिखाया है। अब हम बात करते हैं तीसरे मैच की जो ये लोग जीते थे। इस मैच में आ, नहीं, ये वाला मैच ये जीते थे, ये वाला मैच ये हारे थे, ठीक है। तो इस मैच में आप देखोगे तो मोली स्ट्रानो 37 और विकेट्स की बात आती है, इन तीनों ने विकेट लिया, बाकी सारे विकेट लेस थे। मेन बॉलर में शबनम इस्माइल, स्ट्रानो और हैदर ग्राम है, और बाकी बी स्मिथ, मैसी गिब्सन और हेली और वहीं पे एमी स्मिथ। इनके ओवर्स का कभी फिक्स नहीं होता, इनके कभी भी कट सकते हैं और कभी भी आ भी सकते हैं। अभी आखिरी मैच में देखोगे एमी गिब्सन को दो ओवर मिले आठ ओवर में, और चार और बीस ओवर में उनको केवल एक ही ओवर मिलता है। और वहीं पे मैसी गिब्सन है जिन्होंने बीस ओवर के मैच में चार ओवर किए और उस आठ ओवर के मैच में एक भी ओवर नहीं मिला, तो वो वाला सीन होता है, ठीक है। और वहीं पे अगर हम बात करते हैं स्ट्रानो की, स्ट्रानो एक अच्छी प्लेयर है और स्ट्रानो तो वैसे भी इंपॉर्टेंट होगी क्योंकि वो बैटिंग बैकअप भी देती है आपको, बॉलिंग तो करेगी और प्लस में बैटिंग बैकअप भी देगी, ठीक है। और वहाँ पे फिर लेफ्टी भी दो दो है ना, अगर आप देखोगे अट्टापट्टू भी लेफ्टी है और फोबे लिचफील्ड भी, तो फिर ये वैसे भी इंपॉर्टेंट बन जाती है क्योंकि ऑफ स्पिनर है। चलिए अब हम बात करते हैं Telegram की। तो फाइनल टीम Telegram पे मिलेगी, मैंने ऑलरेडी आपको बोल दिया है, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे चुका हूँ और कमेंट बॉक्स में भी दे चुका हूँ, वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हो। अब हम देखते हैं टीम इस मैच की, स्मॉल लीग की टीम। सो गाइस देखिए मेरा जो इन्वेस्टमेंट होगा वो रहने वाला है लीग इलेवन पे, ठीक है। तो मैं सजेस्ट आपको करूँगा कि आप लोग भी जहाँ मैं इन्वेस्ट कर रहा हूँ वहाँ करो, ताकि आप लोग भी अच्छा खासा प्रॉफिट उठा पाओ। अभी मैं बात करता हूँ ना इस मैच की, जो ये वाला मैच था इंडिया वाला इंग्लैंड से, तो देखिए आपकी स्क्रीन के सामने प्रूफ है सेम टीम से कितने विनिंग है। तो ट्राई करना लीग इलेवन पे खेलने का, क्योंकि यहाँ पे आपके प्रॉफिट के चांसेस ज़्यादा हैं। चलिए मैं आपको टीम दिखा देता हूँ। सबसे पहले हम ऑलराउंडर क्लियर करते हैं। ऑलराउंडर में अट्टापट्टू को पिक करना है, वहीं पे हैदर ग्राम को पिक करना है और वहीं पे मरीजना केप को पिक करना है। ये तीन तो कंफर्म लेने हैं। फिर आ जाइए बैटिंग सेक्शन में। बैटिंग सेक्शन में आने के बाद आपको फोबे लिचफील्ड कंफर्म लेनी है, हैदर नाइट कंफर्म लेनी है और एलिसा विलानी को भी आपको कंफर्म लेना है। फिर आ जाइए बॉलिंग सेक्शन में। बॉलिंग सेक्शन में स्ट्रानो मस्ट नीडेड प्लेयर बनेगी, उसी के अलावा आपके लिए Shabnim Ismail must needed player बनेगी। अब देखिए अगर टीम की पहले बॉलिंग आती है ना तो हन्ना डार्लिंगटन बहुत इंपॉर्टेंट, और वहीं पे समन्था बेट्स आपके लिए एक ट्रम्प कार्ड का काम करने वाली है। अब बचिए विकेट कीपर, जिसकी भी टीम की पहले बैटिंग आए देखिए, मैं तो ये बोलूँगा आपका मन करे उसको लो, मैं आपको बिल्कुल सजेस्ट नहीं करूँगा कि मैं जो बोल रहा हूँ वो करो। मैं जाने वाला हूँ लीजी ली के साथ। अगर आपको लगता है ताहिरा विल्सन बढ़िया, आप बिल्कुल ले सकते हो बाद में, ये क्योंकि लक फैक्टर वाला कॉल है, ये मत कहना कि यार आपने है ना हमें हरवा दिया। लीजी ली की जगह ताहिला विल्सन एक आराम से ले सकते हो। और ये तो मैं आपको ये जो मैच की डेड जैसे डेडलाइन एंड हो जाएगी ना, अभी अभी लीजी ली जीरो पे चली जाएगी, फिर आप मुझे बोलोगे। ये लक फैक्टर का कॉल है, आपको ताहिला विल्सन को लेना है, आप बिल्कुल ले सकते हो, बाद में मत बोलना कि यार आपने लीजी ली ली इसलिए हमने ले ली। मैं लीजी ली पे रिस्क ले रहा हूँ, ठीक है। और अगर मैं बात करता हूँ मेरे कैप्टन वाइस कैप्टन की, तो कैप्टनसी मैं देने वाला हूँ मरीजना केप को और वाइस कैप्टनसी देने वाला हूँ मैं अट्टापट्टू को। ऑप्शंस के मामले में हैदर ग्राम और वहीं पे हैदर नाइट अदर ऑप्शन है जिनको आप चाहो तो बना सकते हो। समानता बेट्स मेरे लिए ट्रम्प कार्ड का काम करने वाली है। ये मेरी डेमो टीम है और चेंजेस जो भी होंगे टीम में मैं Telegram पे इन्फॉर्म कर दूंगा, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, जरूर ज्वाइन कर लेना, ठीक है। Thank you दोस्तों इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।